गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब वेलकम बैक वाइफाइ स्टेडि विथ नंदिनी और जैसा कि आप सब को पता है कि हम आज जिसक्स करेंगे दस जून के करेंट अफेर के बारे में और सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल ऐकन जरूर प्रेस कर लीजिए लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब ही करने का और बहतर होने का मौका देता है यानि हार से घबराने की जरुरत नहीं है अगर हार मिलती है तो उसको पहचानिए और साथ में अपनी ability को अपनी capacity को पहचानिए ability को improve करिए problems को सुलजाईए और जीवन में आगे बढ़ते रहिए तो चलिए इनी शुब कामनाओं के साथ में मैं start करती हूँ आज की अपनी class को फास जो हम बात कर रहे है वो हम बात कर रहे है वर्लकौारन future day के बारे में जो हर साल 10 जून को मनाया जाता है और इस बार भी 10 जून को हम Children Ground Water Day मना रहे हैं और साथ में आपको बता दूँ कि जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये Ground Water है Ground Water के लिए समर्पित दिन है तो यानि कि Across the World लोगों में Awareness पैदा करने के लिए कि जो Ground Water है वो हमारे लिए मनुशियों के लिए जानवरों के लिए पशुपक्षियों के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेड़पोधों के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका सरक्स संरक्षन करना इसको बचाना कितना ज़्यादा इंपॉर्ट उनको मनाया जा रहा है अच्छा देखो भारत में अगर ग्राउंड वाटर के बारे में थोड़ी सी रिसर्च करें उसके बारे में समझें तो आपको मैं बता दू कि भारत में लगभग 230 कितने लगभग 230 बिलियन मीटर क्यूबिक भूजल निकाला जाता है हर साल है ना यानि क्रिशी के सिचाई के लिए 230 बिलियन मीटर क्यूबिक जल जो भूजल है ग्राउंड वाटर है उसको निकाला जाता है जिससे भारत में ग्राउंड वाटर की कमी देखी गई है और यह भी बोला गया है कि अभी तक या लगभग हर साल भारत में जो कमी देखी जा रही है ग्राउंड वाटर की वो कितनी देखी जा रही है तो 122 से 199 बिलियन मीटर क्यूबिक देखी जा रही है तो आप देख सकते हैं कि जादा से जादा ग्राउंड वाटर का यूज करने से जो ग्राउंड वाटर स्टेटर्स एक जो ग्राउंड वॉटर है उसका जो लेवल वो दिन प्रतिज्म क्या होता जा रहा है कम होता जा रहा और लगभग 122 से लेकर जो भारत का कृषी मंत्राला है, भारत का जल संसादन मंत्राला है, उसके तहत काम करता है", जब इसकी स्थापना करी गई थी तो इसका नाम था टूबिल संगठन, और इसके बाद इसका नाम बदलकर 1972 में क्या कर दिया गया भारतिय भूब एग्यानिक सर्वेक्षन कर दिया गया क्या कर दिया गया भारतिय भूब एग्यानिक सर्वेक्षन कर दिया गया इसका मुख्याल हमें हर्याना के फरीदाबाद के एक हर्याना का जो फरीदाबाद है वहां पर भूजल भवन है वहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है अब देखो यहां पर कुछ हम पॉलिसी के बारे में बात कर रहे हैं सेंट्रल गवर्मेंट की कुछ पॉलिसी है जिसके माध्यम से जो ग्राउंड वॉटर है उसको बचाने की कोशिश करी जाती है तो वह क सब्सक्राइब के द्वारा इसमें 6,000 करणों रूपए की सहायता भी ली गई है जिसका मोटिव ही यह है कि किस तरीके से जो ग्राउंड वॉटर है उसके लेवल को इंप्रोव किया जाए इसके बाद जल शक्ति अभियान जल शक्ति अभियान के बारे में बात करूं तो इ जंगल है जंगल को भी बचाने के लिए इसमें काम किया जाएगा इसी बात कही है इसके बाद हम जल भृत मान्चितरन और प्रबंधन कारिगरम यानि की एकवए कrire बारे में बात कर रहे हैं मैपिंग बाद कर रहा है कि जहां जहां पर noun water supply दिखेगा जहां जहां पर ग्रायॉट वाटवाटर हमें दिखेंगा उस एडिया का अच्छे से management किया जाएगा उसका उसकी mapping करी जाएगी और उसको संरक्षित करने का भी काम किया जाएगा इसके बाद हम बात कर रहे हैं काया कल्प और शहरी परिवर्तन हे तो अटल मिशन किसके बारे में बात कर रहे हैं अटल मिशन के बारे में बात कर रहे हैं जिसको हम क्या बोलते हैं अम्रिथ भी बोलते हैं तो ये मिशन जो अम्रिथ है especially ये जो शहर है है ना जो हमारे देश के शहर है उनके बुनियादी ढहाचे को improve करने के लिए इस मिशन को लेकर आया गया था साथ में ही इससे जो ground water है उसके उपर काम किया जाएगा जो सीवेज है उसके उपर काम किया जाएगा पानी की आपूर्टी के उपर काम किया जाएगा पानी के सफाई के लिए काम किया जाएगा इन सब विश्यों को लेकर जो अमरित mission है इसको लेकर आये गया था जिसको कहा जाता है काय कल्प और शहरी परिवातर हेदू अटल मिशन तो यह कुछ सेंटरल गवर्मेंट की स्कीम्स हैं जिसके बारे में हमने जान दिया जो ग्राउंड वाटर से रिलेट करती है या जो पानी का प्रबंदन है उससे रिलेट करती है अब देखो यहां पर कुछ इस्टेट गवर्मेंट की स्कीम्स है जिसके नाम यहां पर लिखे गए हैं जो हमें पता होना चाहिए और देख लेते हैं क्या क्या है तो देखो सबसे पहले राजिस्तान की स्कीम है मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन महरास्ट्रा की क्या है जल युक्त शिबार गुजरात की सुझलाम सुफलाम अभियान तेलंगाना की मिशन काकतिय आंदर प्रदेश की नीरू चट्टू इसके बिहार की जल जीवन हरियाल अभियाना की जल ही जीवन और तमिल नाडू की फुदी मरा मत्व यूजना ठीक है तो यह कुछ यूजनाए है इसपेस्टी वॉटर यूजनाए है जल से रिलेटर यूजनाए है जो हमें पता होनी चाहिए स्टेट से रिलेटर हैं अब यहां पर हम बात कर रहे हैं विश् समझ में आ रहा है वो वेक्ति जो जिनकी मृत्ति हो गई है तो लोगों को अवेर करना कि अगर आपकी मृत्ति हो जाती है तो ऐसे लोगों को अपना नेत्रदान में दे कर जाईए जो नेत्रहीन है जिनको आखों की जरूरत है तो इस लोगों के बीच में आवेरनेस पैद क्लियर देखिए अभी जो हम बात कर रहे हैं वह ब्लाइडनेस इस वन ऑफ दो मेजर पब्लिक हेल्ट प्रॉब्लम इन डेवलिपिंग कंट्रीज यानि जो विकाशियल देश हैं वहां पर आप देखेंगे तो ब्लाइड जो ब्लाइडनेस है वह एक मेजर है प्रॉब्लम है जो आखों की जो लेएर है जब उसमें छती हो जाती है उसकी वज़ें लॉस होता है ब्लाइडनेस होता है अब हम बात कर रहे हैं विश्व आर्ट नेवियू दिवस यानि वर्ल्ड आर्ट नेवियू डे के बारे में जो हर साल 10 जून को मनाया जाता है और इस बार भी 10 का नाम है सामगरी क्या नाम है सामगरी सबसे पहले 2013 में पहला विष्व आर्ट नेवियो दिवस्तों मनाये गया था कि तो हमने बात कर ली वर्ल्ड आर्ट नेवियो ड्य के बारे में 2 10 घुंक को बनाया जाता तरिस भार धी यह इस बार धी में वह इक एसी वास्तुकला है एक ऐसी सजावटी कला है जो घर को सजाने का यह जहां पर भी हम रहते हैं उसको सजाने के लिए एक तरीके से एक शैली है एक फॉर्म है आर्ट का अधियर है देखिए हम बात कर रहे हैं नेशनल बॉल पॉइंट पैन डे के बारे में जो हर साल 10 जू उनको मनाए गया है और सबसे पहले 1943 में इसको पेटेंट कराने के कोशिश करी गई थी ठीक है और साथ में आपको यह भी बता दूँ कि इसके लिए जो जिम्मेदार है जिन्होंने इसका आविशकार किया है वो कौन है तो 1943 में जून के महीने में लेजलो और ग्योर्गी ब पर नेशनल बॉलवट पैंडे के बारे में हर साल 10 जुन को मनाया जाता है कि देखिये हम बात कर रहें हमारा जो सरा कमपनी मिनिस्ट्री के तहत काम करते इस रवč 09 चेतर की जिसका नहीं me container Container Corporation of India क्या नाम है Container Corporation of India जिसको हम कौन कौर बोल रहे हैं तो इसके प्रबंध निदेशक की रूप में इसके Managing Director की रूप में और इसके अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है Sanjay Soroak को किसे चुना गया है Sanjay Soroak को तो इनका नाम आप याद रखिएगा ठीक है हमने यहां बात कर ली किसके बारे में संजे सरोग जी के बारे में बात कर ली कि उनको अभी Container Corporation of India का MD घोशित किया गया है अब उनकी निग्टिक कर दी गई है ठीक है Container Corporation of India Limited के बारे में थोड़ी सी जानकारे ले लो पहली जानकारे तो हमने दे दी आपको कि यह जो रेलवे मिनिस्ट्री है उसके तहट काम करता है और एक सारवजनिक छेतर की कंपनी है ठीक है साथ में ही यह क्या काम करता है container परिवहन जैसा कि नाम से के बारे में बात करूँ तो जो कॉन कॉर कंटेनर परिवहन से वाए है उसके शिंखला दी गई है जिसको हम देख लेते हैं तो रेलवे के द्वारा अंतरदेश ने परिवहन बंदरगाहों और ICD पर container handling container front station संचालन container पट्टे और मरमत container माल aggression और भंडारन और cold storage यानि आप देख रही है किस तरीके से container Corporation of India Limited अपने अलग-अलग फिल्ड में अलग-अलग sectors में काम कर रही है अब देखो हम बात कर रहे हैं एक चक्रवात के बारे में ठीक है उस चक्रवात को थोड़ा समझते भी हैं कहां पर चक्रवात बनने की संभावना बताई गई है सबसे पहले भारत के मैप में आप तो रहे है इसका नाम दिया गया है नाम दिया झायघंढ ऑर यह टरीके का चक्रवाती तुफान है और इसका नाम किसके दौरवा दिया गया है तो इसका नाम दिया गया है biography अग्जुदॉद्ष की द्वारा क्यों कि बांगयो तेश है वहां पर जो बंगाली लेंग्वे यहां पर इसकी जो चक्रवाती तुफान है इसकी बनने की संधावनाय बताई गई है और जून का महिना होता है जून के महिना सबसे अच्छा होता है इस प्रकार के चक्रवातों को बनने के लिए ठीक है देखिए हमने बात कर ली ये एक तरीके का उश्नकटिबंधी चक्रवात है मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार और मौसम विज्ञान संगठन क्या काम करता है कि पर्टिकुलर जिस एरिया में चक्रवात उत्पन होता है तो उसके आसपास के देशों से नाम सुझाव उस चक्रवात के साइकलोन के नाम का सुझाव लेता है ठीक है तो इस बार का जो ये चक्रवात है जो ये साइकलोन आ रहा है इसके लिए नामकरण किसके द्वारा किया गया है तो बंगलादेश के द्वारा किया गया और ये भी बताया गया है विश्व मौसम संगठन के द्व तो अरब सागर में अगर चक्रवाद की स्थिति आप देखना चाहते हो तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उष्ण कटी बंधिया चेत रहे हैं सबसे पहली बात दूसरी चीज जो जून का महीना होता है वो सबसे अच्छा महीना होता है इस तरीके का जो साइकलोन है उस समुद्रवाला एरिया है वो प्रभावित होता है और जो जलवायू में परिवर्टन देखने को मिलता है और इस तरीके के जो तुफानी सैकलोन है वो हमें देखने को मिलते हैं देखे। यहां पर जो हम बात कर रहे हैं, President आपको ये भी बता दूंश thatable धूच क्या है। तो campaign का नाम है I am a DR, a DR is me, इस campaign को स्टार्ट किया गया है, उसके पीछे का motive है कि जो वहाँ पर निवास करने वाले इस्थानी अडियार लोग है, उनकी संस्कृति को, उनकी विरासत को बढ़ावा देना है, साथ में ही जो फेडरल बैंक की जो अडियार साखा है, जो यह जो जीवन चरित हैं, उनकी पेंटिंग भी दिखाई जाएगी और लगवक 40 सम्मुहक कहानियों को दर्शाने की बात कही गई है, ठीक है, तो समझ में आ गया, I am a DR, a DR is me, यह जो campaign है, शुरू किया गया है, चेन्नेई में, फेडरल बैंक के द्वारा, ठीक है, हमने बात कर ली campaign aims to honor and celebrate the local community of a DR, ठीक है, अब देको फेडरल बैंक लिमिटेड के बारे में बात करें, तो भारत की जो प्राइवेट सेक्टर का एक बैंक है, यह जिसका मुख्याल है, आपको केरल के कुच्ची के अलुआ में देखने को मिलेगा, कहां पर केरल के कुच्ची के अलुआ में देखने को मिलेगा, और साथ में आपको यह भी बता दूँ कि इस समय प्रेजंट में पूरे भारत में इसकी कितनी सारी ब्रांचेज हैं, तो तेरो सो सतर इसकी ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाएंगे, इसकी स्थापना किसके दौरा करी गई थी, तो के पी हॉरमिस देशी शाखाई भी हैं, जिनके बारे में जान लेते हैं, कहां कहां पर हैं, तो अबुधाबी, कतर, कुवैत, ओमान और दुबई में भी इसके कारयाले हमें देखने को मिल जाएंगे, अब तमिल नाडू के बारे में बात कर लेते हैं, तो तो भारत का दक्षिंटम 1869 को, और आप देखेंगे, बंगाल की खाड़ी है, अरब सागर है, हिंद माहसागर से घिरा हुआ है, साथ में इसकी राजधानी चन्न नहीं है, राज्येपाल रविंदर नारंड रवी है, मुख्यमंतरी M.K. स्टालिन है, विधान सभा में 235 सीटे जाती है, राज्ये नाटो के बारे में तो नाटो का एक वायुसैनिक अभ्यास होने वाला है, यानि कि Air Defender 23rd होने वाला है, Air Defender 23rd है, बात कर लेते हैं इसके बारे में एक तरीके से वायुसैना का deployment acquired upquaास क्या है लारज़ेस्ट Eternal एक्सर्साइस है जो किसक्ट द्वारा कराए जाता है तो नटो के द्वारा करा जाता है और अभी मैं बता दूं कि कितने दिन तक चलेगा 10 दीन तक चलेगा कितने दिन तक इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं यानि आप देख सकते हैं तो 220 प्लस 25 यानि की हो गया 542 यानि 225 जो एयर विमान है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं अपने आप में बहुत बड़ा वायुसेना का deployment अभ्यास है जो NATO के द्वारा कराया जा रहा है और इसकी starting यह कहां पर कराया जाएगा ज़िए जर्मनी में कराया जाएगा और सबसे पहले start किया जाएगा यह प्रसिक्षर जर्मनी के रामिस्टीन एयर बेस में ठीक है अब देखो एयर डिफेंडर 2023 के बारे में अगर हम समझने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हम सब को यह पता होना चाहिए कि यह नाटो की दोरा कराया जा रहा है यूरोप के जर्मनी में कराया जा रहा है और इसम तरीके से जो जो एयर फोर्स है उसकी कैपसिटी बिल्डिंग को कैसे इंप्रूफ किया जाए अलग-अलग देशों के साथ मिलकर अभ्यास के माध्यम से अगर युद्ध की स्तिती हो जाती है तो किस तरीके से हम और हम जो है युद्ध की स्तिती से निपट सकते हैं ठीक है देखे उत्तरी अट्लांटिक संधी संगठा नाटो या नौर्थ अट्लांटिक ट्रिटी ऑर्गनाजेशन ठीक है इसको स्टार्ट कप किया गया था तो मैंने इसके बारे में पहले भी बताया था इसको स्टार्ट किया गया था जब 1945 में Second World War समाप्त हो जाता है और उसके सोवियत संग और USA दो ऐसे ऑर्गनाजेशन बनकर आते हैं जो अलग अलग दो धूरियों में बटे होते हैं सोवियत संग के का जो विस्तार है है ना उसको रोकने के लिए अमेरिका और यूरोपिय देशों के द्वारा मिलकर उनके सैनिशाशन को बढ़ाबा देने के लिए एक ट्रिटी करी गई जिसका नाम रखा गया North Atlantic Treaty Organization या उत्तर Atlantic संधी संग अठार है ना और इसका मुख्याले कहां पर होगा तो इसका मुख्याले हमें मिल जागा Belgium के Brussels में और इसको इसकी स्थापना करी गई थी 1949 में इसके पीछे का मोटीव ही यह था कि जो सोवियत संग है उसके विस्तार को बढ़ावाज जो दिया जा रहा है उसको रोका जाए और अमेरिका और यूरोपिय देशों के साथ मिल कर इसका निर्मान किया गया था इसके नाटों के अगर संस्थापक सदस्य देशों के बारे में बात करें तो USA है, USA है, Canada है, Belgium है, Denmark है, France है, Iceland है, Italy है, Lux जंबर्ग है, नीदरलेंड, नार्वे, पुर्तगाल और United Kingdom, यानि 10 यूरोपिय देश थे, 10 यूरोपिय देश थे, जिन्होंने मिलकर उत्तरी अट्लांटिंग संभी संगठन बनाया था, ठीक है, प्रिजन टाइम में इसके महासचीव कौन है नाटों के, तो वो है जैन्स इस टोल 10 बर्ग, कौन है जैन्स इस टोल 10 बर्ग, क्लियर हो गया, देखिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, संभी तो राष्ट संग का, एक संगठन है, जिसका नाम क्या है, खादे और कृशी संगठन, ठीक है, तो खादे और कृशी संगठन के द्वारा, एक अभियान चल आए गया, उसका नाम क्या है, तो इसका नाम है एकसिलरेटर प्रोग्राम, क्या नाम है एकसिलरेटर प्रोग्राम, और इसी प्रोग्राम के लिए भारत के केरला का जो एक स्टार्ट अप है, जिसका नाम है फार्मर्स फ्रेश जोन, इसको सेलेक्ट किया गया है, और साथ म आपको बता दूं कि पूरी दुनिया के लगबग 12 ऐसे start-ups को चुना गया है जिसमें भारत के केरला का जो start-up है जिसका नाम है farmers fresh zone इसको भी शामिल किया गया है है ना और इसका जो आप इसका मुख्याले कहां पर देखेंगे तो केरला start-up mission के तहट कुछी में अपना काम कर है multi-channel marketplace platform पर multi-channel marketplace platform पर clear हो गया और जिसका aim ही यह है कि किस तरीके से जो संयुक्त रास्ट के सतत विकास लक्षे हैं जो SDG है उनको प्राप्त किया जा सके है ना यहां पर हमने बात कर ली किसके बारे में FAO के बारे में यानि food and agriculture organization के बारे में जो UN का एक संगठन है जिसके द्वारा ही यह program start किया गया है जिसका नाम क्या है accelerator clear हो गया तो हमने बात कर ली केरला का startup mission है जिसके तहक farmers fresh zone काम करता है और इसके CEO कौन है तो इसके CEO है प्रदीप कौन है प्रदीप PS कौन है प्रदीप PS इसके CEO है farmers fresh zone के जो अगले महीने यानि जुलाई के महीने में 24 से 26 ज summit Scott taking moment इसमें पार्टिपेट करने जाएंगे जो 24 से 26 जुलाई के बीच में होगा किस संगठन के तहत होगा तो जो फूड और अग्रिकल्चर ऑर्गनाइजेशन है संतुरा संका उसके तहत जो होगा उसमें पार्टिपेट करने जाएंगे और यहां पर यह अपने startup का model तो यह इक तरीके से क्या काम करता है जो opers जो किसान उसके बीच में सीधे काम करता है यानि कि जो फार्मर से उससे समान लेता है और सीधे कस्टमर के डेशि़ पर पहुंचाता है है और इसमें बहुत सारे पंद इसbers देव lui बनाए जाते है उसको सीध है तeurs ऊब्हुचता लाग से अधिक उभोगताओं से जोड़ चुका है और लगभग 2,000 किसानों को आपस में जोड़ता है यानि 3,000,000 कस्टमर प्लस 2,000 किसान इन किसानों से सामाल लिया और ये 3,000,000 कस्टमर तक पहुच जाया ठीक है यानि form to table delivery के साथ में 24 घंडे के अंदर हमने बात कर ली य उसके पहले मैं आपको ये बता दूँ कि भारत की राश्टपती कौन है द्रपदी मुर्मु जैसा के स्क्रिन पर भी आप देख सकते हैं तो ये सर्विया की यातरा पर गई है तीन दिवसी यातरा पर गई है साथ से नौजून के बीच में और इनके बीच में और जो सर्व 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 अब देखो नेक्स जो हम बात कर रहे हैं किन विश्यों पर दोनों देशों ने समझाता किया है या किन विश्यों को लेकर ब्यापार किया जाएगा जिससे ब्यापार एक अरब यूरो हो जाएगा तो वो विशे कौन-कौन से देख लेते हैं, तो फिल्म निर्माण का छेतर है, रक्षा है, प्रद्योगी की है, सैने प्रद्योगी की है, फार्मासियोटिकल डिपार्टमेंट है, फार्मिंग डिपार्टमेंट है, जो अध्योगी सहयोग करेंगे एक दूसरे के साथ में, औ सूशना और प्रद्योगी की डिपार्टमेंट भी है और कल्चरल भी एक दोसरे के साथ सहयोग करेंगे और इस तरीके से काम करते हुए जो ब्यापार है उसको बढ़ाया जाएगा एक अरग यूरो किया जाएगा दोनों देशों के बीच में इसे पूला कि देखिए अम बात कराहं है सर्विय madrire के बारे में दीख सकते हो तर्व सबसे पहली बास आपको यह पता चल जाएगी मैं देख्ते हैं customer land-locked country लेंड लॉग्ड कंट्री का मतलब है कि इसके चारो तरफ जमीन जमीन देखने को मिल रही है कहीं पर भी पानी देखने को नहीं मिल रहा है ठीक है और बीसे शताब्दी के अधिकांस हिस्चे तक यह सिर्फ जो यूगोसलाविया है उसका पाट रहा है साथ ही जो बालकन है व बियाई दिनार है क्लियर देखें यहां पर जो हम बात कर रहे हैं हर्याना के बारे में बात कर रहे हैं हर्याना की जो गवर्मेंट है और हर्याना के जो मुख्यमंत्री वह कौन है तो मनुह लाल खटर ठीक है इनके द्वारा अमरित जल क्रांती जो इनिशेटिव है अमरित अमृत जल क्रांती पहल स्टार्ट किया गया है साथ में इसके पीछे का जो मोटीव है वो क्या है मोटीव यह है कि जो जल संसाधन है एकिकरत जल संसाधन कारे योजना 2023 और 2025 डिसाइड किया गया था उसी के तहट एक पहल लेकर आई गई है एक इनिशेटिव लेकर आए गया है जिसका नाम रखा गया अमृत जल क्रांती पहल है ना और साथ में मैं आपको यह भी बता दूँ कि इस पहल के तहट जो हर्याना है वहाँ पर जल की शुदता के उपर जो अंडर ग्राउंड वाटर है ूसके उपर काम किया जाएगा वाटर वेस कैसे विखसित किया जा सकते है उसको संडप्षित कैसे किया जा सकता है management कैसे किया जा सकता है इन सब विश्यों को लेकर ही एक योजना इस्टार्ट करी गई जिसका नाम रखा गया था एक एकरित जल संसाधन कारे योजना तो उसी योजना के तहट एक initiative स्टार्ट किया गया है उस initiative का नाम है अमरित जल क्रांती पहल किसके द्वारा हर्याना के जो मुख्य मंत्री है मानोहर लाल खटर के द्वारा clear हो गया समझ में आ गया अच्छा जो हर्याना गवर्मेंट है उसकी एक और योजना आई थी पहले उसके बारे में जान लेते हैं तो हर्याना गवर्मेंट की ही एक योजना थी जिसका नाम था मेरा पानी मेरी विरासत ठीक है क्या नाम था मेरा पानी मेरी विरासत इस योजना को द्वारा क्लियर हो गया तो हमने बात कर ली अमरित जलक्रांथी पहल के बारे में अंडर दा अमरित जलक्रांथी इनिशेटिव हर्याना चीफ मिनिस्टर मनुहर लाल विल इनागरेट दा इंटिग्रेटेड वाटर रिसोर्स एक्षन प्लांट 2023 और 2025 यानि कि दो साल के भीतर जो अमरित जलक्रांथी पहल चल रहा है उसके तहती एक एक्षन प्लांट लेकर आये गया है किसके द्वारा हर्याना के मुख्य मंतरी मनुहर लाल खटर की द्वारा और इसका नाम क्या है इसका नाम रखा गया है इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स क्या नाम रखा गया है इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स ठीक है अब यहां पर देखो हम बात करनें एक बुक के बारे में ठीक है एक बुक है जिसका नाम रखा गया है अजय टू योगी आदित्यानाथ क्या नाम रखा गया है अजय उपन्यास लिखा गया जिसका नाम है अजय टू योगी आदित्यानाथ है ना और साथ में आपको बता दू कि पांच जून को योगी आदित्यानाथ जी का 51 नंबर का बर्डे था यानि 91 इनका बर्डे था इस अवसर पर ही उप्तर पुदेश के 51 से अधिक स्कूलों में जो उपन्यास नॉवल है इसको क्या करा लॉंच किया गया और जिसमें लगभा पांच अजा से अधिक विद्यार्थियों ने पार्सिपिट किया था भाग लिया तो समझ में आ गया हमें बुक का नाम पता होना चाहिए ग्राफिक उपन्यास है अजय टू योगी आदित्याना पर रिवीजन हम कर लेते हैं तो देखो सबसे पहले रिंग साइट किसके दौरा लिखी गई रिंग साइट जिसके बारे में कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था बुक लिखी गई है विजय दर्ड़ा के दौरा इसके बाद गर्स अमिट्स ब्लेड़ बॉद द अंशुमान गायक वार्ड नारेटेव यह बुक किसके दौरा लिखी गई आधिते भुषन के दौरा लिखी गई है रसकिन बॉंड की गोल्डन इयर्स अभी आई है अमिताफ कांथ की में किन इंडिया 75 इयर्स और बिजनेस एंडर्प्राइज श्री नारायन बागुल की करनी है आपको क्योंकि इनकी बुक जरूर एक्जाम में पूछी जाती है तो हमने बात कर ली शांतनु गुपता की जो ग्राफिक उपन्यास है ग्राफिक नॉवल है जिसका नाम है अजय टू योगी आधित्यानाथ इसके बारे में क्लियर अब देखो हम बात कर रहे हैं के मैं आपको यह बठार झूं कि 62 में 62 में इनको बारत के पहले राजपती हमारे देश के कौन थे ईक हो इन के द्वार और चेकत है प्रमा शोप चक्र दिया गया था सिव्ए जैंत्युक आप मेरी ये ये ट्यूर में 1967比較 आईक उनका बदलकर क्या कर दिया गया शोग चक्र का में बात करें तो ये एक लांस नाय के रूप में काम कर रहे थे अर्द सैनिक बल जो असाम राइफल है उसमें रेडियो अधिकारी के रूप में काम कर रहे थे 1962 में इन्हें जो हमारे देश के पहले राश्पती थी राजेंदर परसाज जी उनके दोरा शोक चक्र दिया गया था इनका हाली में निधन हो गया है केरल से बिलॉंग करते थे और केरल के ऐसे पहले सैनिक थे के पहले वक्ती थे जिनको अशोक चक्र मिला था ठीक है तो हमने बात कर लिए LB D'Cruz जी के बारे में इस सेशन में इतना ही दोस्तों फिर कल मिलेंगे नए सेशन के साथ नए न्यूस के साथ में नए विचारों के साथ में तब तक लिए टेक क्यर बाई बाई चैनल पर बने रहिए टेलिग्राम के लिंक पर आप जाकर पढ़ सकते हैं न